हेलो फ्रेंज नमस्कार मैं हूँ आपका होस्ट ब्रहमदेव फ्रेंज इंडोर हाउस प्लांस के लिस्ट में कम ही ऐसे फ्लावरिंग प्लांस हैं जो इंडोर कंडिशन्स में और बिना डिरेक्ट सनलाइट के भी अट्रेक्टिव फ्लावर्स प्रोड्यूस करते हैं एंथूरियम या फ्लेमिंगो लिली या लब प्लांट एक ऐसा ही ओर्नमेंटल पिरेनियर हाउस प्लांट है जो ना केवल घर के अंदर की हवा से जहरीले वोलेटाइल और्गेनिक गैसेस को एबचॉर्ब करता है बलकि हट सेप वाले चमकिले हरे पते और भाइवरेंट रेड कलर या और भी कई सेट्स में निकलने वाले इसके फ्लावर्स इसकी खुबसूर्ती में चार चांद लगाते हैं आर्टिफीसियल प्लांट की तरह दिखने वाला एंथूरियम दरसल एर्म या एरेसिया फैमली से अने वाला एक टॉपिकल प्लांट है जो ओरिजिनली साओथ अमेरिका के घने रेन फोरेस्ट के अंदर पेडों परूगता है जहां सुर्ज की सीधी किरने भी नहीं जिसके बारे में आज हम लोग बात करेंगे रेड कलर के अलावा इसकी कई दूसरी हैवरीड वेराइटीज विक्सित हो चुकी है और अब या पिंक, वाइट, पर्पल, औरेंज आदी कलर्स के अलावा मल्टी कलर्स में भी एवेलेबल हैं एंथूरियम एंड्रियेनम की हा एक टेबल टॉप प्लांट के रूप में इस्तेमाल के लिहाज से काफी suitable होते हैं फ्रेंड्स नर्सरी में यह प्लांट थोड़ा महंगा मिलता है लेकिन एक खुबसूरत इंडोर हाउस प्लांट के तौर पर इसकी decorative value के साथ इंडोर एयर को purify करने की इसकी ability इसके price को justify करत है मैंने अभी हाल ही में एंथूरियम की miniature varieties के इन plants को online purchase करने के बाद pot में transplant किया था तो आज के वीडियो में आप इन plants की unboxing देखेंगे इनकी price और seller के बारे में भी आप जानेंगे एंथूरियम को उसके suitable potting mix के साथ pot में कैसे transplant या report करना चाहिए या भी मैं आपको बताऊंगा और finally एंथूरियम की देखवाल समद्धी जरूरतों के बारे में भी विस्तार से चर्चा करूँगा Friends मैंने इस महीने यानि दिसंबर के पहले हफ़ते में South India के एक seller को 5 एंथूरियम plants के लिए order दिया था और online payment के बाद एक हफ़ते के अंदर courier के थूरू plants को मेरे पते पर deliver कर दिया गया यही वह packet है जिसमें plants को मुझे deliver किया गया पहले plant की unboxing कर लेते हैं और उसके बाद इनकी price के बारे में भी आपको बताओंगा आप देख सकते हैं कि plants को बहुत ही अच्छे तरीके से pack किया गया है root वाले हिस्से को plastic से wrap किया गया है ताकि उसमें moisture बरकरार रहे और plant के उपरी हिस्से को news paper से cover किया गया है तो पहले newspaper को हटा कर plant की सेहत का जाजा लेते हैं यह है white color के flower वाला एंथूरियम plant काफी अच्छे condition में हैं इसके बाद दूसरे plant को भी unwrap कर लेते हैं देखिए यह है deep purple कलर के flower वाला एंथूरियम कितना सुन्दर है और plant भी कितना healthy देख रहा है friends अब तीसरे plant को unwrap करते हैं newspaper को tape से चिपकाया गया है ताकि अब plant के साथ interact रहे देखिए इसके flower का color light purple है और plant भी healthy है इसके बाद चोथा plant लेते हैं देखिए कितना खुबसूरत है इसका फूल pink के साथ white color का variegation है और plant भी पूरी तरह स्वस्थ है अब आखरी plant को भी दिखाता हूँ आपको देखिए हल्के red color वाला इसका फूल कितना सुन्दर देख रहा है काफी healthy plant है यहाँ मैं इसके root system को भी खोल कर आपको दिखा देता हूँ sweet heart pink नाम लिखा हुआ है इस variety का देखिए polythene के अंदर का newspaper cover moist condition में है इसका मतलब है कि अंदर का root system भी moist है देखिए कितना healthy root system है soil media के तोर पर कोको पीट का इस्तेमाल किया गया है जिसकी वजह से plant का weight भी काफी कम है तो मुझे काफी खुसी है कि plants को बहुत ही अच्छे तरीके से pack करके भीजा गया है और सारे के सारे plants काफी healthy है अब बारी है plants की price के बारे में जानने का तो friends एंथूरियम के इन plants में से हर एक की कीमत है 225 Indian rupees यानि 5 plants के लिए INR 1125 और INR 200 postal charges के तोर पर seller करनाटका के कोडागू से हैं और एक facebook page के थूरू मैंने इन से contact किया था friends अब आगे की बात करते हैं जो है plants को pot में transplant करने के बारे में जब भी आप किसी perennial plants को online या offline purchase करें तो तुरंत उसकी reporting ना करें कम से कम एक हफ्ते तक plants को सेड में रोसनी युक्त जगा पर अनुकूल वातावरन में रखें और नए माहौल में adjust करने का समय दें मेरे ये plants साउथ इंडिया से आये हैं जहां का मोसम दिसंबर में भी warm और humid होता है और अन्थूरियम के लिए काफी suitable होता है लेकिन दिसंबर में नॉर्थ इंडिया का climate काफी cool और dry है और अन्थूरियम के लिए suitable नहीं है मैंने पिछले 10 दिनों से इन plants को indoor रखा हुआ है एक plastic pot में जिसके आधे भाग में moist coco peat भड़ा हुआ है इसकी वज़ा से plants के आसपास humid वातावरन बना रहता है तो अब ये plants transplanting के लिए तयार हो चुके हैं पिछले 10 दिनों से डेली में plants के उपर Luke warm water का spray भी करता रहा हूँ ताकि वातावरन के अच्छानक परिवर्तन का प्रभाव इनके उपर कम से कम हूँ आगे मैं एंथूरियम की care के बारे में भी बात करूँगा लेकिन पहले इन्हें transplant करने की तयारी कर लेते हैं एंथूरियम को transplant या report करने के लिए एक खास तरह के potting mix की जरूरत पड़ती है इन्हें साधरन potting mix में transplant नहीं किया जा सकता है दरसल एंथूरियम एक epiphytic plant है orchids, ferns और bromeliads की तरह या rainforest के humid वातावरन में बड़े-बड़े पेरों के तनों पर उपता है इनके roots का ज्यादतर हिस्सा हवा में exposed रहता है और बारिस या हवा से moisture को absorb करने का habitual होता है एंथूरियम के roots air loving होते हैं और उन्हें एक consistent moisture level की भी जरुड़त पड़ती है अपने natural habitat में एंथूरियम के roots सड़ते गलते organic matter से अपना भोजन ग्रहन करते हैं इसलिए pot या container में एंथूरियम को grow करने के लिए potting mix काफी हलका, slightly moist और बहुत ही अच्छे aeration वाला होना चाहिए ताकि एंथूरियम के roots को खुल कर सांस लेने का मौका मिल सके इसके साथ ही potting mix में humus की मात्रा भी भरपूर होना चाहिए ताकि roots को धीरे-धीरे nutrients की आपूरती होती रहे तो potting mix के लिए जो growing media मैंने लिया है उसका परिचय आप से करवा देता हूँ सबसे पहले चीज है कोकोपीट जो काफी हलका और स्पॉंजी होने के साथ neutral pH वाला popular soilless growing media है इसे अच्छी तरह पानी से वास करके पानी को निचोर दें और तब इस्तेमाल करें इसे 25% की मात्रा में लेना है यानि एक चोथाई भागो एंथूरियम के potting mix का अगला ingredient है उट चारकोल यानि लकड़ी का कोईला winter में यह आसानी से मिल जाता है इसके छोटे-छोटे टुकड़े आपको लेने है लगभग आधे से एक इंच साइज के या भी काफी हलका और पोरस होता है और water और minerals को absorb करने के साथ fungus के growth को भी रोकता है इस्तेमाल से पहले इसे साफ पानी से अच्छी तरह वास कर ले इसे भी 25% की मात्रा में लेनी है यानि एक चोथाई भागो एंथूरियम के potting mix का अगला ingredient है cocoa chips यानि नारियल की रेसों के ये छोटे-छोटे टुकडे लगवग एक इंच साइज वाले इसमें हवा और पानी दोनों एक साथ अच्छे amount में store हो सकते हैं इसे 10% की मात्रा में लेना है यानि 10 बराबर भागों में एक भाग इस कड़ी में अगला ingredient है sphagnum moss आप देख सकते हैं ये कितना fluffy और spongy है या भी हवा और पानी दोनों को एक साथ store कर सकता है इसे इस्तेमाल करने से पहले कम से कम एक घंटे तक पानी में भिगो ले इसे भी 10% की मात्रा में लेना है यानि 10 बराबर भागों में एक भाग इन्थूरियम के potting mix में अगला ingredient होगा परलाइट या भी एक lightweight material है और बहुत अच्छा aeration प्रोवाइड करता है इसे भी 10% की मात्रा में लेना है यानि 10 बराबर भागों में एक भाग इस कड़ी में अगला ingredient जो आपको लेना है वह है leaf compost आम तोर पर या market में easily available नहीं होता है हलाकि सूखी पत्तियों से आप इसे खुद भी तयार कर सकते हैं या भी एक spongy material है जिसमें हवा पानी और humus की अच्छी मात्रा होती है इसे भी 10% की मात्रा में लेना है इन्थूरियम के potting mix का आखरी ingredient है या अलग-अलग तरह के compost का mixture इसमें वर्मी compost, tea leaf compost और well-composted cow dung manure की बरावर मात्रा है या slow release organic fertilizer की तरह काम करेगा इसे भी 10% की मात्रा में लेना है यानि 10 बरावर भागों में एक भाग तो इन 7 ingredients को एक बड़े टब में डाल कर mix कर लेते हैं इन्हें खुब अच्छी तरह mix करना है ताकि सारी चीजों का एक uniform mixture तयार हो जाए यह mixture already moist condition में है क्योंकि ज़्यादतर चीजों को इस्तेमाल करने से पहले पानी से wash कर लिया गया था इस तरह एंथूरियम के लिए एक बहतरीन potting mix बनकर तयार हो चुका है लेकिन इसे इस्तेमाल करने से पहले इसमें दो और चीजें मिलानी है पहली चीज है यह trichoderma powder जो एक natural fungicide है इसे चारपाच चमच की मातरा में डालेंगे इस potting mix में अगर trichoderma आपके पास ना हो तो एक आज चमच की मातरा में chemical fungicide का इस्तिमाल भी आप कर सकते हैं अगली चीज है प्राउम fertilizer यानि phosphate rich organic manure इसे भी 4-5 चमच की मातरा में मिलाएंगे इसकी जगह पर आप rock phosphate या stimmed bone meal का इस्तिमाल भी कर सकते हैं अब एक बार फिर से सारी चीजों को अच्छे तरह mix कर लेते हैं और इसके बाद एंथूरियम की transplanting का काम सुरू करते हैं तो इन 5 प्लांट्स को transplant करने के लिए हमने 6 इंच वाले pots लिए हैं ये decorative pots हैं और इनमें multiple drainage holes भी हैं एंथूरियम को लगाने की सुरूवात हमेशा छोटे size के pot से ही करना चाहिए इसके दो कारण हैं पहला यह की एंथूरियम एक slow grower होता है और दूसरा यह की इसे root bound होना पसंद होता है साधरन तोर पर इंथूरियम को 2 से 3 साल बाद ही अगले बड़े size के pot में report करने की ज़रूद परती है तो पहले इस plant को लगाते हैं इसके root ball के उपर से पहले cover हटा लेते हैं देखिए या अभी भी moist है अब देख सकते है root system भी काफी healthy है अब pot में थोरा potting mix डाल कर plant को center में रखें खाली space को potting mix डाल कर भरें और हलके हलके अंदर की तरफ push करते रहें ताकि कोई बड़ा air pocket अंदर दना रह जाए तो इस तरह से पहले plant की transplanting पूरी हो चुकी है बाकी की plants की transplanting भी इसी तरह से होगी अब मैं बाकी चार plants को transplant करते हुए एंथूरियम की care के बारे में कुछ महतपुर्ण tips आपको बता रहा हूँ friends एंथूरियम की proper potting mix के बाद चो महतपुर्ण चीज है वह है proper location एंथूरियम का plant direct sunlight को बिल्कुल भी tolerate नहीं करता या एक shade loving plant है और sunlight के direct exposure से इसके पत्तों के ऊपर sunburn हो जाता है और पत्ते पीले पढ़कर सूखने लगते हैं इसलिए एंथूरियम को अच्छी रोसनी वाली जगा पर रखें लेकिन ध्यान रहे कि इस पर सीधी धूप ना परे एंथूरियम को गर्म और नमी युक्त वातावरण पसंद है या 18-32 degree Celsius के बीच के temperature में तथा 80-90% humidity वाले वातावरण में बहुत अच्छी तरह ग्रो करता है अगर आप एक fully tropical region में नहीं रहते हैं तब इन दोनों factors को जरूर consider करें और odd period में उसे artificially simulate करने की कोशिस करें सुखे मोसम में नमी की कमी के कारण भी अंथूरियम के पत्तों में browning होनी लगती है इसलिए plants के आसपास नमी को बरकरार रखने के लिए यूप warm water की misting दिन में एक या दो बार जरूर करना चाहिए इसके अलावा pot के bottom में छोटे छोटे कंकर पत्तर और रेत के मिसरन से भरा हुआ ट्रे रखें और उसमें पानी डाल कर भीगोए पानी के evaporation से plant के आसपास नमी का वातावरन बना रहेगा फ्रेंस एंथूरियम के roots पानी के प्रती बहुत संबेदन सील होते हैं उसे ना तो ज्यादा और ना ही कम पानी पसंद है इनके roots भीगने के बाद धीरे-धीरे सूखना पसंद करते हैं लेकिन बहुत देर तक सूखी अवस्था में भी नहीं रह सकते इसलिए एक बार पानी देने के बाद अगला watering तभी करें जब pot का स्वाइल अल्मूस्ट सूखने ही वाला हूँ प्रॉपर watering ना करने के कारण अकसर एंथूरियम के महंगे plants root rot की वज़ा से मर जाते हैं एंथूरियम के plant को root rot या fungal infection से बचाने के लिए दो ग्राम फंगी साइड का प्रति लीटर पानी के साथ गोल बना कर महीने में एक बार plants के root system में अपलाई करने के साथ उनके पत्तों पड़ भी छिड़काओ करना चाहिए एंथूरियम की fertilizer requirement बहुत ज़्यादा नहीं होती है इसके active growth period में यानि गर्म महीनों में या micronutrient powder डालकर plant के उपर foliar spray करें या foliar spray आप 15 से 20 दिनों के अंतराल पर कर सकते हैं किसी भी तरह का foliar spray करते वक्त ध्यान रखें कि एंथूरियम के flowers के उपर spray ना हो अन्यथावे जल्दी खराब हो जाएंगे dry conditions में रखने पर एंथूरियम के flowers महीनों तक तरो ताजा बने रहते हैं जब ये सूखने लगे तब नीचे से इसे किसी sharp tool की मदद से काट कर हटा देना चाहिए एंथूरियम के 5 प्लांट्स को pot में transplant किया जा चुका है अब इनके potting mix के उपर पानी का spray कर देते हैं एंथूरियम को रोशनी पसंद है लेकिन सीधी धूप नहीं एंथूरियम को moist soil पसंद है लेकिन soggyness बिल्कुल भी नहीं इसके roots को moisture जितना पसंद है उतनी ही हवा की भी जरुरत होती है सफोकेशन बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए एंथूरियम को लगातार एक warm और humid environment की जरुरत होती है वातावरण में अत्यधिक बदलाव भी इसे पसंद नहीं है तो friends आसा करता हूँ कि इस वीडियो से एंथूरियम को समझने और उसकी care करने में आपको जरूर मदद मिलेगी अपनी पसंद की जाहिर करने के लिए क्रिप्या like बटन को प्रेस करें और gardening से related इसी तरह के धेरो interesting वीडियो को देखने के लिए City Gardening चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें आप अपनी queries को नीचे comment box में post कर सकते हैं Thank you for watching